हेलो गाइस, मैं हूं Saddam Leonardo Kap and welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं problem on Cartesian to polar coordinate system. Previous video में हमने बात किया था what you mean by coordinate system and what you mean by dimensions. फिर हमने बात किया था cartesian सिस्टम पे, इंट्रोड्यूस किया था क्या ये होता है और ये कैसे काम करता है। फिर हमने वहाँ से डिराइव किया था polar सिस्टम में, और फिर मैंने एप्लीकेशन की बात की कि इन सिस्टम्स का एप्लीकेशन क्या है। फिर मैंने ये देखा था कि अगर हमने हमारे पास कोई problem होता है जो polar फॉर्म में दिया हुआ है, like r is equal to plus cos two theta, तो उसे हम Cartesian सिस्टम मीन्स एक्स और वाई में किस तरह से रिप्रेजेंट करें। और फिर हमने ये देखा था कि ये जो ये जो आपके पास कर्व है r is equal to plus cos two theta, ये बेसिकली हम ग्राफिकली कैसे दिखा सकते हैं, और मैंने Geogebra की हेल्प से आपको बड़ी अच्छी तरीके से दिखाया था ये दिखता कैसे है। तो आज के वीडियो में हम ज़रा सा रिवर्स करने वाले हैं। हमने हमारे पास कुछ क्वेश्चंस दे रखी है जो एक्स और वाई में दिया हुआ है, है ना, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे। और फिर हमें इसे फिगर आउट करना है कि ये आर और थीटा में किस तरह से रहेगा। तो ये सवाल हमें आज करना है। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज के वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है y square is equal to four x, तो इसे हम कैसे आर और थीटा में चेंज कर सकते हैं। तो इसे चेंज करने के लिए हमें पता है x is equal to r cos theta होता है and y is equal to r sine theta होता है। और यही जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ हैं जो हमें हेल्प करती हैं to figure out, to transform from one system to another system, जो मैंने आपको दिखाया था करके। तो in place of y I can replace, हम क्या कर सकते हैं, y is equal to r square sine square theta and four into r cos theta. तो अगर मैं दोनों साइड में एक आर कैंसिल कर दूं तो यहाँ पे आर बचेगा एंड फोर, और अगर मैं यहाँ पे लिखूं फोर कॉस थीटा और नीचे एक साइन थीटा करूं और again one sine theta, so I can see here four cot theta into cosec theta. तो आपने देखा कि अगर मेरे पास y square is equal to four x है तो मैं एंड अप क्या करता हूँ, इसका जो polar फॉर्म होगा वो कुछ four cot theta into cosec theta. But the thing is that इसमें क्या है कि मेरे को समझ में बिल्कुल नहीं आता कि एक्चुअली में है कैसा। सेकंड चीज़, मैं यहाँ से जब देखता हूँ y square is equal to four x, तो मुझे यहाँ पे कुछ बहुत ही अच्छा दिखता है। यहाँ पे पहला चीज़ मैं ये देखता हूँ कि अगर मैंने y को माइनस वाई से रिप्लेस किया तो क्या होगा, इक्वेशन मेरा जैसा था वैसा ही रहेगा। It means that it is symmetric about y axis. तो y में अगर मैं चेंज करूँ, लाइक y पॉजिटिव है और यहाँ y नेगेटिव है, ठीक है ना, तो इन दोनों में अगर मैं चेंज करूँ तो मेरा कर्व क्या होगा, सपोज कि इस हिस्से में मेरा कर्व ऐसा आता है तो इस वाले हिस्से में मेरा कर्व क्या आएगा, सेम टू सेम आएगा। क्यों? क्योंकि ये सिमेट्रिक है। तो y में क्या होगा, चेंज आने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये पॉजिटिव वाला हिस्सा है और ये मेरा नेगेटिव वाला हिस्सा है।
सिमिलरली अगर मैं x में चेंज करता हूँ तो x अगर माइनस एक्स होता है तो y स्क्वायर बिकम्स क्या हो जाएगा, माइनस ऑफ फोर एक्स। तो जो y होगा वो इस तरह से आएगा, फिर ये सारा का सारा इस तरह बदल जाएगा। तो माइनस एक्स, एक्स अगर माइनस एक्स की तरफ जाएगा तो ये कर्व चेंज होगा, ठीक है। और अगर y, अगर y में अगर मैं चेंज करूँ, y को मैं रिप्लेस करूँ माइनस वाई से, तो ये कर्व चेंज नहीं होगा। बट इस polar फॉर्म में यहाँ पे देख पाना बड़ा मुश्किल है कि क्या ये सेम का सेम फॉर्म है। तो चलिए हम देखते हैं इसे अपने Geogebra में प्लॉट करके क्या ये सेम आता है। तो four cot theta into cosec theta, जरा इसे याद रखें। तो मेरे पास आर था तो डेट इज फोर, ये रहा मेरा cot and I am going to introduce the theta, और फिर है मेरे पास कॉसेक, और फिर मैं लिखूंगा यहाँ पे थीटा। तो देखा जाए तो मैं जो एंड अप हुआ वो बिल्कुल सेम तरीके से एंड अप हुआ। और अगर आपको फिर भी लगे कि यार y square is equal to four x होता है कि नहीं, तो मैं ऐसा कर सकता हूँ फोर टाइम्स एक्स, ठीक है। अब फोर टाइम एक्स तो ये काम नहीं करेगा बिकॉज हमें लिखना है पूरा का पूरा relation y squared is equal to four times x. This is my complete equation. तो अगर मैं इसे एब्सेंट करता हूँ, ये देख सकते हैं आप, आपके पास ब्यूटीफुल रिलेशन है जो कि बताता है कि अगर आपने y को चेंज कर दिया तो आपका कर्व में कोई चेंज नहीं आएगा, इट्स जस्ट सिंपली एक मिरर इमेज बनाता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं x को माइनस कर दूँ, यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं यहाँ माइनस ऑफ फोर एक्स कर दूँ तो लेट अस एंटर, तो ये जो कर्व है उसका जो माउथ है वो चेंज हो जाता है। तो x को मैं चेंज करने पर हमारा इक्वेशन चेंज होगा, बट अगर मैं चेंज ना करूँ तो ये चेंज नहीं होगा। अब आप यहाँ भी देख सकते हैं ऐसा, अगर मैंने थीटा को माइनस ऑफ थीटा चेंज किया तो आपको पता है कॉसेक जो होता है थीटा और माइनस थीटा को मैं चेंज करने पर मुझे क्या मिलेगा, माइनस ऑफ कॉसेक थीटा मिलेगा, है ना। और बट कॉट में क्या आएगा फिर, कॉट में अगर मैं थीटा, कॉट मीन्स होता है कॉस ओवर साइन, अगर मैंने कॉस में कुछ चेंज, थीटा में चेंज किया तो ये तो पॉजिटिव रहेगा, बट ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, तो ओवरऑल माइनस हो जाएगा। तो अगर मेरे पास अगर थीटा में कोई भी चेंज आए तो ओवरऑल मेरा क्या होगा, चेंज नहीं आएगा। तो बट यहाँ से वही है कि यहाँ से बताना काफ़ी आसान है क्या हो रहा है, बट यहाँ से बताना थोड़ा मुश्किल है। तो that is the thing that when we are interchanging the things, things may become complicated. कभी-कभी क्या होता है कि हमारे पास जो polar फॉर्म में दी हुई है वो काफ़ी आसान लगता है, अरे यार ये तो बहुत आसान है, बट कभी-कभी जब हम अब हम cartesian को ट्रांसफॉर्म करेंगे polar में तो वो चीज़ काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन मेरे पास आते हैं, x square minus y square is equal to five. Similarly r square cos square theta minus r square sine square theta is equal to five.
अगर मैं आर कॉमन लूँ तो मेरे पास क्या बचेगा, cos square theta minus sine square theta बचेगा कि नहीं बचेगा? बचेगा। तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे पता है कि ये जो रिलेशन आती है वो बेसिकली क्या है, कॉस टू थीटा है, है ना। तो अगर मैं यहाँ लिखा r is equal to plus minus यहाँ दूंगा five over cos two theta square root में, है ना। तो प्लस माइनस बेसिकली ये है five by cos theta, cos two theta, it means it is nothing but five sec two theta to the power half. तो अब मैं let us see plot, plot करता हूँ इसे और देखता हूँ कि क्या मेरे पास जो रिजल्ट है वो सेम आता है कि नहीं आता है। तो मैंने, मुझे को लेना है स्क्वायर रूट, तो पहले फाइव मैं लिखूँगा यहाँ पे सेक और फिर मैं यहाँ टू एंड then ये मेरा हो गया थीटा, ठीक है, and then to the power square root, देखा तो वन ओवर टू, यस। अगर मैंने वन ओवर टू नहीं डाला था तो ये देखें आपने कितना डिफरेंट इक्वेशंस आया था, ठीक है ना। तो आप ये मुझे बोल सकते हैं कि क्या ये सेम है। आई थिंक अब आपको आइडिया हो ही चुका होगा कि यस ये बिल्कुल ही सेम है, x square minus y square is equal to five, yes. तो मैं इसको अगर ऑफ करता हूँ तो ये देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल सेम है। तो मैं यहाँ देख सकता हूँ कि इफ़ मैंने x को चेंज किया माइनस एक्स से और y को मैंने y माइनस वाई चेंज किया तो मेरा जो इक्वेशन है वो कभी भी चेंज नहीं होता। इसीलिए ये जो क्या है, ये y की, y के अबाउट भी सेम आता है और x के अबाउट भी क्या होता है, सेम आता है। मीन्स ये जो हमारा इक्वेशंस दिख रहा है आपको वो इस तरह से दिख रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे मिरर लगा दूँ तो आप देख सकते हैं कि ये जो कर्व है उसका मिरर इमेज यहाँ दिख रहा है मुझे, और अगर मैं इसे मिरर कर दूँ तो यहाँ जो भी कर्व बना है वो सेम टू सेम इस तरफ से बना है। That is the meaning of this one, ठीक है। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए y square root three is equal to x plus four, y square root three is equal to x plus four, is this my equation? Yes. तो y स्क्वायर रूट थ्री को मैं क्या कर सकता हूँ, r sine theta square root three r cos theta plus four. Okay, अब मैं यहाँ क्या कर सकता हूँ, now that is the problem. तो मैं पहले क्या करूँगा, r sine theta root three minus r cos theta को मैं एक तरफ लेके आ जाता हूँ because they are trigonometric form and four is a constant. R मैंने कॉमन ले लिया तो मुझे बचा sine root three minus cos theta is four. Now अगर मैं यहाँ देख रहा हूँ तो इफ़ मैं डिवाइड करूँ यहाँ पे ना, अगर टू से मैं डिवाइड करता हूँ, बिकॉज रूट थ्री जो वैल्यू होती है इसकी वो किसी भी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं थी, मीन्स थीटा 90, 60, 30, 45 इन स्टैंडर्ड फॉर्म में बिल्कुल नहीं है, इसलिए मैंने टू से यहाँ डिवाइड किया और मैं देखा रूट थ्री बाई टू क्या है, आ, कोई ना कोई यानी कॉस के भी आती है साइन के भी आती है। तो अब मैं यहाँ लिख सकता हूँ sine theta और यहाँ कॉस थीटा है, साइन माइनस कॉस, तो मैं इसे चेंज कर सकता हूँ किसमें, मेरे पास ये है कि यहाँ पे मैं साइन यूज़ कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं कॉस यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है ना। मैं ये भी काम कर सकता हूँ, या, या फिर यहाँ मैं कॉस यूज़ कर सकता हूँ, बिकॉज कॉस अगर मैं यहाँ यूज़ किया और मैं यहाँ देखता हूँ कि कॉस किसका मान, कॉस सिक्सटी डिग्री की जो वैल्यू होती है वो रूट थ्री बाई टू होता है। एंड सिमिलरली मैं अगर यहाँ साइन यूज़ किया, साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू जो होता है वो क्या होता है, वन बाई टू होता है। तो is this working? No, it's not working. So what I can do, so I can change in sine. So मैं साइन में अगर चेंज करूँगा तो कैसा आएगा, कॉस सिक्सटी मीन्स साइन थर्टी, और यहाँ फिर मैं चेंज किया तो फिर यहाँ प्रॉब्लम हो सकता है। Okay, cos sixty is not root three by two, cos thirty is root three by two, doesn't it? So yeah, we are perfectly all right, we don't have to worry about the thing. So cos 30, और अगर मैं यहाँ पे देखूँ कि ये किस तरह का फॉर्म है, it is like sine A cos B minus sine B cos A. So I can write here simply sine of theta minus 30 degree which is pi by 6 which equal to 4, 4 by 2 means 2. So I can write here 2. Therefore r is equal to what I can write here 2 cosec theta minus pi by 6. ठीक है, और आपको अब इट इज़ योर होमवर्क कि इसका जो ग्राफिकल होगा वो कैसा होगा। सेकेंड चीज़ जो मैं करने वाला हूँ, एक चीज़ दिखाने वाला हूँ कि सपोज कि हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है y is equal to x, तो ये जो इक्वेशन है वो आपका कैसा होगा अगर मैं इसे polar फॉर्म में लिखूँ, है ना। ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, like r sine theta is r cos theta, and suppose I can write now since there is no way, therefore r r cancel हो जाएगा और tan theta is equal to 1, therefore it is showing that theta is equal to pi by 4. So ये ऐसा बन सकता है कि अगर यहाँ आपका r है तो पाई बाई फोर कुछ इस तरह से है, तो that is the equation in the polar form, है ना, that is your pi by four. उसी तरह से अगर मेरे पास मैंने ये समझ लिया कि let us say y is equal to one, तो मेरा क्या आएगा, सो यहाँ ले सकता हूँ मैं r sine theta is equal to one, एक कांस्टेंट लाइन मैंने किया, y is equal to one का मतलब क्या होता है, y is equal to one का मीन्स के for any value of x y will remain one, so that is the meaning of one. So what is this, r is equal to one over sine theta, so it will become cosec theta, isn't it?
So you know what is the graph of r is equal to cosec theta. So cosec and then we have theta. So yes, y is equal to 1 is simply cosec theta, isn't it? So it isn't, isn't it interesting? So it is your cosec and then theta. So let me enter it, and then you are ending up with this line. So this is y is equal to 1. So no matter what is the value of x, your y is equal to still 1. So if you don't understand whatever thing by thinking that okay, that is the meaning of it, it is, it becomes very easy that yeah, this is the way things are working. Okay, so this is the, this is the line for it. So I hope आपको ये ट्रांसफॉर्मेशन समझ में आ चुका होगा बहुत ही अच्छी तरीके से। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि हम किसी भी polar कर्व में, कोई भी कर्व होता है, ठीक है ना, तो उसमें हम टेंजेंट्स किस तरह से निकालते हैं। तो tangents are the very interesting and funny thing, so we will deal about the tangents on the curve. Okay, so see you next time. Thank you very much.